आमका पेड काटने को लेकर हुई व्यक्त की हत्या मिरतक के परिजनों का रोरो कर है बुरा हाल तस्वीरों में आप साथ देख सकते हैं कि यही वो पेड है जिसे काटने को लेकर व्यक्त की हत्या की गई है जहां आमका पेड काटने को लेकर ब्यक्त को अपनी चान से भी हाथ धोना पड़ा आमका पेड काटने को लेकर हुए बिवाद में एक यूबक ने 45 वर्ची ब्यक्त को कुलहाडी से मार कर घायल कर दिया घायल का जिलास पताल में उप्चार के दवरान मोथ हो गई गटना छपिया थाना छेतर के गराम निर्जापुरका है जहां गाउं के महेश तिवारी वर रागबेंदर तिवारी के बीच खेत में लगे आमका पेड काटने को लेकर बिवाद हुआ था मिर्तक के पुत्र विकास तिवारी में थाने में तहरीर दी है कि रागबेंदर तिवारी ने आम के एक छोटे पेड को काट दिया था जिस पर उसके पिता महेश तिवारी मना करने गए तो उन्हें कुलहाडी से मार कर खायल कर दिया गुहार मचाने पर विकास और उसकी मा मिथलेस बचाने दौनी तो उन्हें भी मारा पीटा गया गटा की सूचना मिलने पर छापिया पुलिस घायल को समधाइक स्वात केंदर छापिया ले गई गर्दन और सर पर गंभीर चोटाने के कारण जिलाच शिकित साले गोंडा रिफर कर दिया गया जहां उन्हें मीर्त घोसित किया गया वह से जनपत गोंडा अपराद के मामले में आजकल सुर्खियों में यहां आए दिन अपराद करना आम हो चुका है लगता है कानून का भय यहां के लोग भोल चुके है छोटे-छोटे मामलो में लोग हत्या करने लगे है इसलिए इंडिया टाइम समचार एजनसी सासन पर सासन से अपील करता है यह इसे लोगों का फन पुचल देना चाहिए जो कानून को कठ पुथली समझ बैठे है लहन पर कुढ़ारी लेके मारी ति कौन मार दिया वहीचा किसको मर दिया राव गुच्व किशको के आपकी पिताजी यह ऐने कि आलसमगा पर हमने सब्सक्राइब कर Oh जंदा मों यहां daha व्मला पर tam सुए में यहां ठीजिदा गजा पर में इन्षुमगे और भाए था में आपक्री कुष्ट इसे fent लोह भी इनफ तो कि घर उत्व हो गई किया मामिला था मामिला है ता कि उसने एक प्याइड काटा था आम का जिसने रागवेन ना का ना रागवेन थे वारी नहीं तो बुलाया गया और वह भग दया बाद में उसने सोदा कि हमारे उपर रिपोर्ट योट होगा इस दिए हमें कि अगर्दन पर किस ने किसको मारा महस्तिवारि को नहीं को नहीं कि यह दो प्रोसी जिमें जगड़ा हो गया उसका कारण ये था कि आम जो है प्रेड को काटने को लेकि विवाद था इन में आपस में काफी मान भी ठोगी इसका अभियोग जो है वहां चाहिए ठाल 55 करण तक किस से हमगा क्या लिया है यह उतने गर्दन और शरी के अन भागों पर गंभी चोट थी वहीं दूसरी तरफ है सेच्चो संजेटोमर ने इंडिया टाइम्स को बताया कि मिर्टक के पुत्र की तहरीर पर मामला दर्ज कर लिया गया है मिर्टक महेश तिवाईरी के पास दो पुत्र ववा एक पुत्री है मिर्टक के माता पिता वा पत्री का रोरो कर बुरा हाल है आपको बताते चलें कि मिर्टक सूरत में प्राइबेट कमपनी में काम करता था करीब एक महिना पहले घर आया था ये थी इंडिया टाइम समाचा रेजन्सी के लिए गोंडा से सतिस बर्मा की रिपोर्ट